आप लोगों में से कई लोग स्टॉक ट्रेडिंग करते हैं और आप ट्रेडिंग करते हैं तो आपको यह पता है कि स्टॉक ट्रेडिंग में जो सबसे बड़ी दिक्कत होती है कि मैं अपने ट्रेडिंग के लिए स्टॉक कैसे, कौन सा और कहाँ से सिलेक्ट करूँ। इंडेक्स ट्रेड करते हैं तो यह दिक्कत नहीं होती क्योंकि आप क्लियर होते हो कि आपको बैंक निफ्टी आज ट्रेड करना है या निफ्टी ट्रेड करना है। सो stock selection के इसी कंफ्यूजन को दूर करने के लिए मैं इस वीडियो में शेयर कर रहा हूँ Future Open Interest से स्टॉक सेलेक्ट करने का तरीका जो मैं जो मैं पर्सनली यूज करता हूँ। इसलिए इस वीडियो को पूरा देखना, ज़रूरत पड़े तो दोबारा देखना क्योंकि यह वीडियो धांसू होने वाला है। और बिना किसी लाग लपेट के अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। जैसा कि मैंने कहा कि मैं Future Open Interest को यूज करने वाला हूं अपने stock selection के लिए, तो इस वजह से आप देखेंगे मैं इस फ्यूचर डैशबोर्ड का यूज करने जा रहा हूं। फ्यूचर के वाई बिल्डअप्स आपको मिलेंगे और यहाँ पे आपको मिलेगा, पहला आपको टॉप टॉप लॉन्ग बिल्डअप मिलेगा, टॉप शॉर्ट कवरिंग मिलेगा, टॉप शॉर्ट बिल्डअप मिलेगा और टॉप लॉन्ग अनवाइंडिंग मिलेगा ये। और इसके बाद एक और चीज़ मिलेगा जो ये है top significant long buildup, significant short covering, significant short buildup, significant long unwinding. तो ये चार जो डैशबोर्ड पे ये चार इंफॉर्मेशन है ये हमारे काम के हैं और इसी के बेस पे हम लोग स्टॉक को सेलेक्ट करेंगे। एक एक स्टेप को फॉलो करते जाइए, आपको समझ में आएगा कि यह कितना काम का stock selection है। कि देखिए कि मार्केट कैसा है। मार्केट अगर बुल्स के लिए है तो आपका जो stock selection हो वो बुल्स के लिए हो, मतलब अगर तेज़ी का माहौल है तो आप ऐसे स्टॉक को सेलेक्ट करने करें जिसमें फर्दर तेज़ी हमें देखने को मिलेगी। अगर चारों तरफ शॉर्ट चल रहा हो तो ऐसे स्टॉक को सिलेक्ट करें जहां हमें कमजोरी देखने को मिल सकती है। देखिए सबसे पहले हम लोग ऐसे स्टॉक को सिलेक्ट करने जा रहे हैं जिस पे हमें तेज़ी देखने को मिल सकती है, क्योंकि एक तो मैं पर्सनली बाई करना पसंद करता हूं और ऊपर से मार्केट भी वैसे ही दिखाई पड़ रहा है। तो आप देखिए यहाँ पे आपको दो कॉलम मिलेगा, एक तो ये सिग्निफिकेंट लॉन्ग बिल्डअप का और दूसरा कॉलम आपको लॉन्ग बिल्डअप का। तो अगर आप तेजी बुल्स हैं, तेजी करना चाहते हैं तो इस कॉलम से ही, इन दोनों कॉलम से ही आप स्टॉक को सिलेक्ट करें। अब रहा बात कि इन दोनों कॉलम में से कौन सा स्टॉक को सिलेक्ट करेंगे, देखिए आप एक एक करके सब स्टॉक को चेक कर सकते हैं। आगे जो मैं स्टेप बताता हूँ उस स्टेप से।
फिलहाल के लिए इन दोनों कॉलम से एक एक मैं स्टॉक सिलेक्ट करूंगा और आगे वेरीफाई करूंगा कि इस पर क्या चल रहा है, ये हमारे काम का है कि नहीं है। पहला यहाँ से पिकअप हम लोग करेंगे स्टॉक को और उसके बाद वैलिडेट करेंगे कि जो हम लोग स्टॉक सेलेक्ट कर रहे हैं वो सही है या नहीं। तो इधर से सिग्निफिकेंट लॉन्ग बिल्डअप से मैं एक एमजीएल को ले रहा हूँ और इधर से मैं डीएलएफ ले रहा हूँ। पहला जो हमारा स्टॉक था वो एमजीएल था। इस पे देखिए, इस पेज पे हम लोग आएंगे और यहाँ पे हम लोगों को क्या चेक करना है, इसमें दो तरह का ट्रेंड आपको चेक करने को मिलेगा, दो तरह की चीज़ें ये ओवरऑल बताएगा। पहला कि आज intraday पे क्या चल रहा है, दूसरा कि ये पिछले पाँच दिनों से एक ओवरऑल व्यू आपको दे देगा कि पिछले पाँच दिनों से ये कैसा है, कैसा स्ट्रांग है कि या वीक है। तो आज देखिए, आज तो ये सिग्निफिकेंट लॉन्ग बिल्डअप दिखाई पड़ रहा है, इस वजह से ये सिग्निफिकेंट लॉन्ग बिल्डअप के कॉलम में भी आया था, तो ये तो स्ट्रांग दिखाई पड़ रहा है आज, ठीक है। और इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पे आपको दिखाई पड़ेगा कि लॉन्ग बिल्डअप हो रहा है, मतलब पिछले पाँच दिनों में से भी यह स्ट्रांग चल रहा है। अब देखिए, अब यहाँ और भी सारे स्टॉक हैं, लेकिन आप दो चीज़ों को आप यहाँ देखिएगा, शॉर्ट टर्म का आउटलुक एक देखिएगा और एक मीडियम टर्म का आउटलुक देखिएगा। और देखिए यहाँ पे कैसे चीज़ों को हम लोग प्रेफरेंस देंगे, कौन कौन से वही बिल्डअप को प्रेफरेंस देंगे। बहुत सारे स्टॉक वहाँ पे थे, वहाँ से आप कोई सी को भी लेंगे, आप यहाँ डालेंगे और उसके हिसाब से यहाँ चेक करेंगे। तो जो पहला आपको प्रेफरेंस देना है वो सिग्निफिकेंट लॉन्ग बिल्डअप, यहाँ पे सिग्निफिकेंट लॉन्ग बिल्डअप हो और यहाँ पे भी सिग्निफिकेंट लॉन्ग बिल्डअप हो, हम उस स्टॉक को प्रेफरेंस देंगे, पहला चीज़। दूसरा प्रेफरेंस क्या होगा कि इस जगह सिग्निफिकेंट लॉन्ग बिल्डअप हो और इस जगह आपका लॉन्ग बिल्डअप हो, जो एमजीएल है सेकेंड प्रेफरेंस में एमजीएल आपका आ रहा है। इसके बाद तीसरे स्टॉक को जो प्रेफरेंस हम लोग देंगे, यहाँ लॉन्ग बिल्डअप हो, यहाँ लॉन्ग बिल्डअप हो, तो हम लोग तीसरे पायदान पर रखेंगे, ये हमारे प्रेफर्ड स्टॉक में रहेगा। यहाँ पे लॉन्ग बिल्डअप हो रहा है, साउथ में भी, शॉर्ट टर्म में भी आपको लॉन्ग बिल्डअप हो रहा है और लॉन्ग टर्म में भी आपको लॉन्ग बिल्डअप होते हुए दिखाई पड़ रहा है। और चौथे स्थान पे आपको क्या करना है कि यहाँ पे सिग्निफिकेंट लॉन्ग बिल्डअप दिखाई पड़े, यहाँ पे सिग्निफिकेंट लॉन्ग बिल्डअप दिखाई पड़े और यहाँ पे आपको साउथ बिल्ड साउथ कवरिंग दिखाई पड़े, तो हम लोग चौथे पायदान पे रखेंगे।
इसके बाद डीएलएफ को देखेंगे तो आपको फिर से देखिए शॉर्ट टर्म में जो इसका आउटलुक दिखाई पड़ रहा है वो लॉन्ग बिल्डअप का है और आपको मीडियम टर्म में जो इसका आउटलुक दिखाई पड़ रहा है वो भी लॉन्ग बिल्डअप का है। तो ये तीसरा प्रेफरेंस वाला स्टॉक बन रहा है। पहला प्रेफरेंस, दूसरा प्रेफरेंस वाला स्टॉक हमारा एमजीएल मिला और यह तीसरा प्रेफरेंस वाला स्टॉक बन रहा है, तो इसको हम लोग सेलेक्ट कर लेंगे। वहाँ से स्टॉक पिक करने के बाद हम लोग आ जाएंगे Future Open Interest के पेज पे और यहाँ पे हम लोग इस OI बिल्डअप को देखेंगे। देखिए वहाँ पे हमें दो तरह का व्यू मिला, एक intraday का व्यू मिल गया और ऊपर से हमें पिछले पाँच दिन का मतलब एक मीडियम टर्म का व्यू मिल गया, ओवरऑल व्यू मिल गया। लेकिन इस पेज पे आके हम लोग एक एक चीज़ को, एक एक दिन के ट्रेंड साइकिल को एनालाइज कर सकते हैं, लॉन्ग एक एक बिल्डअप को एनालाइज करेंगे और देखेंगे यहाँ पे क्या चल रहा है, कैसा ट्रेंड चल रहा है। तो देखिए इस एमजीएल को आप देखेंगे और थोड़े दूर पे चले जाइए, एमजीएल के इस साथ पे देखिए, इस जगह चलिए, यहाँ पे जो आपको बड़ा सा कैंडल बना है साउथ का, आप देखिए इधर साउथ बना है, उसके बाद ये लॉन्ग अनवाइंडिंग देखने को मिला है और उसके बाद आप देखेंगे इधर हमें साउथ कवरिंग होते हुए दिखाई पड़ा, हल्का फुल्का साउथ भी दिखाई पड़ा, साउथ कवरिंग, उसके बाद लॉन्ग होते हुए दिखाई पड़ा है। तो देखिए इस ट्रेंड का क्या खासियत है, जिस कभी अगर आपको किसी भी वाई बिल्डअप पे ये दिखाई पड़े, अनवाइंडिंग दिखाई पड़ रहा है प्लस आपको साउथ कवरिंग दिखाई पड़ रहा है, तो वो एक तरह से कंसोलिडेशन का फेज होता है। और उसके बाद जो क्लियर व्यू हमारा होता है लॉन्ग के लिए आपका, जो हम लोग चार साइकिल का कॉम्बिनेशन देखें वो हमारे लिए लॉन्ग बिल्डअप का व्यू होता है। तो आप देखेंगे कि अनवाइंडिंग के बाद हमें यहाँ पे लॉन्ग बिल्डअप होते हुए दिखाई पड़ रहा है, मतलब एक कंसोलिडेशन के बाद यहाँ पे एक ब्रेकआउट आते हुए दिखाई पड़ रहा है Open Interest के ऊपर, Open Interest बिल्डअप के ऊपर। तो यह स्टॉक हमारे लिए एक हमारे रडार पे रहेगा। हाँ, तो डीएलएफ पे देखिए आपको पीछे शॉर्ट कवरिंग दिखाई पड़ रहा है, लेकिन अगर आप देखेंगे इधर तो यहाँ पे एक्सटेंसिव शॉर्ट होते हुए दिखा दिखाई पड़ रहा है। शॉर्ट बिल्डअप कुछ दिन पहले दिखाई पड़ रहा है आपके इसके ऊपर, डीएलएफ के ऊपर, और आज ही रिवर्सल एक तरह से शुरू हुआ है, आज ही रिवर्सल शुरू हुआ है। तो आप देखेंगे ये हमारे रडार पे तो आ गया। तो ऐसा हम लोग करेंगे कि लॉन्ग बिल्डअप है, लेकिन एक चीज़ आप देखिएगा, अगले दिन के लिए इंतज़ार हम लोग कर सकते हैं इस पर, क्योंकि आज ही लॉन्ग बिल्डअप हुआ है, आगे कोई कंफर्मेशन हमें नहीं दिखाई पड़ रहा है कि यह ट्रेंड कंटिन्यू होगा।
तो एक तरह से हम लोग ट्रेंड को कंटिन्यू होने के लिए इस पर वेट कर सकते हैं। रडार पे तो रखेंगे क्योंकि ये इसमें मूव आना है, आपको मिलेगा मूव, और रडार पे रखेंगे कि कब इस पर ट्रेड लिया जा सके। साउथ के लिए किसी भी स्टॉक को सिलेक्ट करना है तो आप इन दो कॉलम में से किसी एक स्टॉक को सिलेक्ट कर लें। आप साउथ बिल्डअप के लिए इस कॉलम में से या इस कॉलम में से किसी स्टॉक को सिलेक्ट करें। और एग्जाम्पल के लिए मैं बाटा इंडिया को सिलेक्ट कर रहा हूँ और सेम प्रोसेस हम लोग फॉलो करेंगे जो बाकी डीएलएफ और एमजीएल के लिए हम लोगों ने किया। बिल्डअप्स को कैसे अपने ट्रेडिंग के लिए यूज कर रहे हैं इसे समझना है तो आई बटन में एक वीडियो मिलेगा जिसे आप ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि ये सारे वीडियो इंटरकनेक्टेड है। अगर उन सब चीज़ों को आप नहीं देखेंगे, बेसिक आपका क्लियर नहीं होगा, तो ये चीज़ें आपको समझ नहीं आएंगी। शॉर्ट टर्म में आपको सिग्निफिकेंट शॉर्ट बिल्डअप दिखाई पड़ेगा, मीडियम टर्म में आपको शॉर्ट बिल्डअप दिखाई पड़ेगा। तो यहाँ भी शॉर्ट के लिए भी जब हम लोग किसी स्टॉक को सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ भी हम लोग बिल्डअप के कॉम्बिनेशन को एक प्रेफरेंस देंगे। तो वो प्रेफरेंस कौन कौन सा है, उसके पहले मैं एक चीज़ बोलना चाहूँगा। अगर आपको यह stock selection पसंद आ रहा है, ये काम को काम का दिखे आप, तो कमेंट में ज़रूर बताइए कि ये काम का है। और देखिए हमें कौन कौन सा प्रेफरेंस रखना है। सबसे पहले साउथ सिग्निफिकेंट साउथ बिल्डअप हमें देखना है शॉर्ट टर्म में, और लॉन्ग टर्म में भी हमें, मीडियम टर्म में भी हमें सिग्निफिकेंट साउथ बिल्डअप को देखना है। और इसके बाद इस जगह क्या करना है, अगर ये नहीं मिले तो सिग्निफिकेंट साउथ बिल्डअप देखना है और साउथ बिल्डअप देखना है आपको मीडियम टर्म में। तो ये सेकंड प्रेफरेंस का आपका बाटा इंडिया दिखाई पड़ रहा है। यहाँ पे ये भी नहीं मिले तो साउथ बिल्डअप और साउथ बिल्डअप आप देख सकते हैं, मतलब ये थर्ड प्रेफरेंस में रहेगा। फोर्थ प्रेफरेंस में आपका जो होगा वो सिग्निफिकेंट साउथ बिल्डअप और आपका यहाँ पे लॉन्ग अनवाइंडिंग। इसके बाद Future Open Interest को चेक करेंगे बाटा इंडिया का। तो सबसे पहले तो ये चार पाँच दिनों का ट्रेंड आप देखेंगे तो पहले लॉन्ग हमें दिखाई पड़ रहा था, उसके बाद थोड़ी साउथ कवरिंग दिखाई पड़ी, और ये जो अनवाइंडिंग वाला साइकिल आपको जहाँ मिले, यह एक इंडिकेशन है कि ट्रेंड यहाँ पे चेंज हो रहा है और वहाँ आप अपने पोजीशन को एडजस्ट कर लीजिए। देखिए ये एक तरह से आ, क्या था कि यहाँ लॉन्ग चल रहा था, उसके बाद अनवाइंडिंग हुआ, मतलब एक इंडिकेशन है कि शायद ये लॉन्ग ज़्यादा लास्ट नहीं करे। उसके बाद देखिए ये साउथ कवरिंग लॉन्ग हुआ, उसके बाद साउथ कवरिंग हमें, उसके बाद साउथ हमें पिछले तीन दिनों से दिखाई पड़ रहा है। तो ताकि इसके बाटा इंडिया के चार्ट के ऊपर हमें कमजोरी दिखाई पड़ रही है। डिस्क्रिप्शन में डीमैट अकाउंट ओपनिंग का लिंक मिलेगा, आप अगर चाहें तो उन सब लिंक से डीमैट अकाउंट ओपनिंग करके हमारे चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं।